जहन साथियों वेलकम टू लेट्स क्रैक टॉपर्स मैं आपको बता देना चाहता हूं कि एंडियन रेलवे जो एंटीपी से का एक्जाम 15 दिसंबर 2020 से कराने वाली थी वो एक्जाम 15 दिसंबर 2020 से स्टार्ट नहीं होगा क्योंकि हाल ही में 30 अक्टूबर 2020 को जारी किये गया एक नोटिस के रिगार्डिंग मैं आपको बता देना चाहता हूं कि उसने जो नोटिस जारी किया है वो है इसका मतलब है कि मिनिस्ट्रियल एक्जाम जो 03 अपन 2019 में निकला था उसके एक्जाम 15 दिसंबर से सुरू होने जा रहे हैं तो यह हमारे लिए कहीं न कहीं जो लोग भी एंटीपी से के एक्जाम के डेट का वेट कर रहे थे उनको थोड़ा दुख पहुंचा होगा लेकिन आपको बिल्कुल परसाल होने के ज़रूत नहीं है कि एंटीपी से का एक्जाम नहीं होगा वो होगा रेलोय ने जब जारी किया तो वो एक्जाम कराएगा ही कराएगा लेकिन सबसे पहले मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेट के टिग्रीज के एक्जाम से होंगे ठीक है अब देखें फर्स्ट पॉइंट में यहां पर लिखा है कि अप्लिकेशन वर इन्वाइटेट फॉम एलिजिबल कंडिट फ जो एक्जाम होंगे वो 15 दिसंबर से ले करके और 23 दिसंबर के बीच कराए जाएंगे मतलब एक हपते के लगभग एक्जाम चलेगा ठीक है और उसके बाद हो सकता है एंटीपीसी का भी डेट जारी किया जाए तो साथियों आप बिल्कुल चिंता मत किजी एक्जाम होंग अंटीपीसी के भी एक्जाम होंगे ठीक है । एस्टीएश्टी की कैंडिडेट्स जो है उनको अरबिके वेबसाइट से एस्टी एस्टी के जो भी ट्रेवलिंग पास बगला है वह क्या होगा दालेंक प्लिंग पेजाम सिटी डेट और डाउनलोडलोड दिन पहले डाउ कि क्या होगा लिखा होगा ठीक है और साथ में कैंडिडेट को यह सलाह दी जाती है कि वह ओफिस्यल वेबसाइट जहां से उन्होंने आविदन किया है वहां से वह अपने रिक्रूमेंट प्रोसेस को चेक करते रहें और किसी भी तरह के गलत चक्करों में ना पढ़ें ठीक है किसी भी तरह के जूठे दाओं से साधान रहें फेक प्रोमिसे से साधान रहें सिर्फ और सिर्फ रेल्वे जो है अपॉइंट्मेंट देता है आपके मेरिट के बैस पर ना कि किसी के इस पर ठीक है ना तो तो तीस दस 2020 को इनोटिस चारी किया गया था चेहर पसंड रेल्ल कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और आगे तक बढ़ाएं आगे जो भी अपडेट आएगी मैं आपको जानकारी देता रहूंगा ओके थेंक्यू सो मच डोंट फोगेट तो लाइक सेर अन सब्सक्राइब मैं यूटुब चैनल लेट्स क्रैक टॉपर्स ओके थेंक्यू सो म आगे जो भी अपडेट आएगी मैं आपको अपडेट देता रहा हूं थेंक्यू